Welcome to our YouTube channel Nisha Education. आज के इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ का चैप्टर सेवन त्रिभुज की एक्सरसाइज 7.2 के पहले जो प्रमेय 7.2 है और 7.3 है उसे सिद्ध करेंगे, ठीक है। तो देखते हैं प्रमेय 7.2 क्या है, ठीक है। और ये जो 7.2 प्रमेय है और 7.3 प्रमेय है ये आपको एक्सरसाइज 7.2 को सॉल्व करने में हेल्प करेगी, ठीक है। तो देखते हैं प्रमेय। एक समद्विबाहु त्रिभुज की बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं, ये हमें सिद्ध करना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर क्या बना दिया है, एक समद्विबाहु त्रिभुज, ठीक है। तो जैसा कि प्रमेय में इतना भाग दिया होता है, ठीक है, और ये आगे का जो भाग है इसे हमें सिद्ध करना है, ठीक है। तो एक समद्विबाहु त्रिभुज की बराबर भुजाओं, ठीक है, यहाँ तक हमें इस प्रमेय में दे रखा है। तो मैंने यहाँ पर एक समद्विबाहु त्रिभुज बनाया है, ठीक है। हम इसकी दो भुजाओं को क्या कर देते हैं बराबर, क्योंकि आप लोग भी जानते होंगे कि समद्विबाहु त्रिभुज क्या होता है, ऐसा त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं क्या हो बराबर, ठीक है। तो हमें बोला गया कि समद्विबाहु त्रिभुज की बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं, मतलब इनके सामने के कोण, सम्मुख मतलब सामने के कोण, ठीक है। तो एसी के सामने का कोण क्या है, बी, ठीक है, और एबी के सामने वाला कोण क्या है, सी। तो इन कोणों को हमें क्या करना है, बराबर सिद्ध करना है, ठीक है। तो चलिए हम प्रमेय को सिद्ध करते हैं। सबसे पहले हमें जो दिया है वो लिख देते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, दिया है त्रिभुज ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है, ठीक है। अब समद्विबाहु त्रिभुज है मतलब यहाँ पर दो भुजाएं बराबर होंगी, तो उनको भी हम लिख देते हैं ए बी बराबर ए सी, ठीक है। अब हमें जो सिद्ध करना है उसे लिख देते हैं, सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है हमें, कोण बी को कोण सी के बराबर सिद्ध करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कोण बी बराबर कोण सी हमें सिद्ध करना है, ठीक। अब इस प्रमेय को हमें सिद्ध करने के लिए यहाँ पर रचना करना पड़ेगा, ठीक है। रचना में हम क्या करेंगे, कोण ए का समद्विभाजक खींचेंगे, तो मैं यहाँ पर खींच देती हूँ, ठीक। तो मैंने यहाँ पर ए डी कोण ए का समद्विभाजक खींचा, ठीक है। समद्विभाजक का मतलब ये हुआ कि ये कोण ए को दो बराबर भागों में बांटेगा, ठीक है। जैसा कि मैंने यहाँ पर ये सिंबल भी बना दिया है। इससे होगा ये, ठीक है, कि यहाँ पर दो त्रिभुज बन जाएंगे, एक तो त्रिभुज ए बी डी और दूसरा ए सी डी, ठीक। अब हम क्या करेंगे, दोनों त्रिभुजों को ना सर्वांगसम सिद्ध कर देंगे। उससे होगा ये कि सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत अवयव बराबर होते हैं, इससे हम कोण बी और कोण सी को बराबर सिद्ध कर देंगे और यही चीज़ हमें सिद्ध करनी है, ठीक है। तो चलिए, मैंने यहाँ पर जो रचना की है वो रचना को हम लिख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देती हूँ मैं रचना। क्या रचना करें हमने, कोण ए का समद्विभाजक एडी खींचा, ठीक। जो हमने किया है वही लिखा कि कोण ए का समद्विभाजक एडी खींचा। अब हम करेंगे इसकी क्या उपपत्ति, ठीक है। इससे पहले भी आप लोगों ने प्रमेय प्रूफ करी होगी, ठीक है। तो हमें इसको इसी वे में सिद्ध करना होता है, जो हमें दिया होता है पहले उसे लिखना होता है, फिर सिद्ध करना में जो हमें सिद्ध करना है वो लिखना होता है, फिर यदि हमने प्रमेय में रचना की है तो रचना को लिखते हैं, देन फिर हम उपपत्ति करते हैं, ठीक है। अब उपपत्ति में हम क्या करेंगे, यहाँ पर दो त्रिभुज दिख रहे हैं ना, तो दोनों त्रिभुजों को सर्वांगसम सिद्ध करेंगे। तो मैं दोनों त्रिभुजों के नाम लिख देती हूँ, त्रिभुज ए बी डी व त्रिभुज ए सी डी में, ठीक है। और हम लोगों ने त्रिभुजों की सर्वांगसमता वाले बहुत सारे क्वेश्चन इससे पहले वाली एक्सरसाइज में कर चुके हैं, ठीक है। तो मैं फिर से नहीं बताऊंगी, ठीक है। यहाँ पर देखिए, हमें दोनों त्रिभुजों को सर्वांगसम सिद्ध करना है ना, तो हमें तीन चीज़ें यहाँ पर बराबर ढूंढनी होंगी, ठीक है। तो जैसा कि हमें पता है ए बी बराबर ए सी तो हमको दिया हुआ है, तो सबसे पहले हम इसे ही लिख लेते हैं। तो ए बी बराबर क्या हो जाएगा, ए सी, और रीज़न भी देना होता है तो हम यहाँ पर लिख देते हैं दिया है, ठीक है। सेकंड चीज़, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, अभी अभी मैंने कोण ए का क्या खींचा है, समद्विभाजक, ठीक है। तो यहाँ पर इतना कोण और इस त्रिभुज का इतना कोण दोनों क्या है, बराबर, ठीक है। तो इन दोनों कोणों को हम कर देते हैं क्या, बराबर। तो यहाँ पर हो जाएगा कोण बी ए डी बराबर कोण सी ए डी, ठीक है। और ये कहाँ से आया, रचना से, तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ रचना से, ठीक है। अब देखिए तीसरी चीज़ हमें ढूंढनी है, ठीक है। तो जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं दोनों त्रिभुजों में एक भुजा है जो कि कॉमन है, ठीक है, ए डी, ठीक है। ए डी जो भुजा है वो त्रिभुज ए बी डी में भी है और ए सी डी में भी है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे ए डी बराबर ए डी, ठीक है। क्या है ये, उभयनिष्ठ भुजा। ठीक है, तीन चीजें हो गई। अब देखिए यहाँ पर सर्वांगसमता का कौन सा नियम लगेगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये भुजा है, ठीक है, और ये वाली भुजा हमारी बराबर हुई है और ये वाला कोण, मतलब दो भुजा के बीच का कोण क्या है, बराबर। तो सर्वांगसमता कौन सी लग जाएगी, साइड एंगल साइड सर्वांगसमता से, ठीक है। देख पा रहे होंगे दो भुजाओं के बीच का कोण बराबर है, इसलिए एस ए एस सर्वांग समता नियम लगेगा। नियम से दोनों त्रिभुज क्या हो जाएंगे, सर्वांगसम। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं कि त्रिभुज ए बी डी सर्वांगसम हो जाएगा किसके, त्रिभुज ए सी डी के, ठीक है। अब देखिए हमें जो सिद्ध करना था वो आ ही चुका है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये दोनों कोण क्या हो गए, बराबर, ठीक है। तो हमें पता है सीपीसीटी मतलब सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत अवयव क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो इन दोनों त्रिभुजों में कोण बी और कोण सी क्या हो जाएंगे, बराबर, किससे, सीपीसीटी से, ठीक है। तो कोण बी बराबर यहाँ हो जाएगा कोण सी, और हम यहाँ पर लिख देंगे रीजन सीपीसीटी से, ठीक। तो यही हमें प्रूफ करना था कि एक समद्विबाहु त्रिभुज की बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं, ठीक है। जो बराबर भुजाएं होती हैं किसी भी समद्विबाहु त्रिभुज में, तो उसके जो सम्मुख कोण होते हैं वो भी आपस में बराबर होते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट प्रमेय है, इसलिए आप इसे ध्यान से देखिएगा या फिर से खुद से करके देखिएगा, ठीक है। अब चलिए हम प्रमेय 7.3 सिद्ध कर लेते हैं, वो भी सेम 7.2 की ही तरह है, ठीक है, थोड़ा सा फर्क है, वो मैं आप लोगों को बताती हूँ। चलिए अब प्रमेय 7.3 को सिद्ध करते हैं, ठीक है। ये जो प्रमेय है ना 7.3, ये 7.2 की क्या है, विलोम है, ठीक है। तो चलिए सिद्ध करते हैं इसे, ठीक है। किसी त्रिभुज के बराबर कोणों की सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं, ठीक है। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, ये जो प्रमेय है 7.3, ये 7.2 की क्या है, विलोम। उसमें हमें क्या सिद्ध करना था, हमें एक समद्विबाहु त्रिभुज दिया हुआ था और बोला गया था कि समद्विबाहु त्रिभुज की बराबर भुजाओं के जो सम्मुख कोण होते हैं वो बराबर होते हैं, और यहाँ पर बोला गया है कि जो बराबर कोण होते हैं उसकी सम्मुख भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं, ठीक है। तो हमें प्रूफ सेम टू सेम 7.2 की तरह ही करना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, हमें यहाँ पर बराबर कोण दिए हुए हैं, मतलब कोण बी बराबर हम क्या कर देंगे, कोण सी, और ये हमें दिया हुआ है, ठीक है। और हमें ए बी बराबर ए सी को क्या करना है, सिद्ध करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर प्रमेय क्रमांक 7.2 की तरह ही कोण ए का समद्विभाजक खींच लेती हूँ, ठीक है।
अब देखिए हमें यहाँ पर क्या दिया हुआ है, कोण बी कोण सी के बराबर है, ठीक है। और हमने यहाँ पर कोण ए का क्या खींचा, समद्विभाजक, मतलब ये दोनों भी कोण क्या हो गए, बराबर, ठीक है। अब हम प्रमेय सिद्ध करेंगे तो जो हमें दिया हुआ है उसे हम लिख लेते हैं, ठीक है। दिया है, क्या दिया है हमें, कोण बी, मतलब दो कोण बराबर दिए हैं, तो मैं यहाँ पर कोण बी और कोण सी को क्या कर देती हूँ, बराबर, ठीक है। कोण बी और कोण सी क्या है, बराबर। अब हमें जो सिद्ध करना है वो लिख देते हैं। हमें सिद्ध क्या करना है कि ये बराबर कोणों की जो सम्मुख भुजाएं हैं वो भी क्या होंगी, बराबर, ठीक है। तो कोण बी की सम्मुख भुजा क्या है, ए सी, बराबर हमें सिद्ध करना है ए बी, ठीक है, या ए बी बराबर ए सी हमें सिद्ध करना है, ठीक है। अब हमने रचना की है तो हम रचना भी लिख देते हैं, ठीक है। सेम टू सेम हम 7.2 जो प्रमेय है उसी की तरह सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो रचना हमने क्या की है, कोण ए का समद्विभाजक एडी खींचा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस प्रमेय की उपपत्ति या इसे हम प्रूफ करेंगे, ठीक है। तो अब देखिए हम क्या करेंगे कि इन दोनों त्रिभुजों को हम सर्वांगसम सिद्ध कर देंगे। तो हमें जो सिद्ध करना है ए सी बराबर ए बी वो प्रूफ हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि सी पी सी टी से हम दो त्रिभुजों की जो संगत भुजाएं होती हैं या संगत कोण होते हैं उसे हम बराबर लिख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर त्रिभुजों के नाम लिख देती हूँ। त्रिभुज ए बी डी व त्रिभुज ए सी डी में, ठीक है। अब देखिए इन दोनों त्रिभुजों में हमको कोई भी तीन चीज़ें क्या करनी है, बराबर, ठीक है। तो यहाँ पर दो चीज़ तो बराबर हैं, क्या, एक तो ये कोण रचना से बराबर हो गए, ठीक है, ये दोनों कोण, और ये दोनों कोण तो हमें दिए हुए हैं, ठीक है। तो जो दिया है हम उससे सबसे पहले लिख लेते हैं कि कोण बी बराबर क्या है, कोण सी के, और रीज़न हम दे देंगे दिया है, ठीक है। अब देखिए ये कोण रचना से बराबर हो गए हैं, तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि कोण बी ए डी बराबर क्या है, कोण सी ए डी के, ठीक है। रीज़न हम दे देंगे रचना से। अब तीसरी चीज़ हमें ढूंढनी है, ठीक है। तो तीसरी चीज़ आप लोगों को पता है कि दोनों त्रिभुजों में जो ए डी भुजा है ना वो क्या है, कॉमन है या उभयनिष्ठ है, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे ए डी बराबर ए डी और रीज़न दे देंगे उभयनिष्ठ भुजा। अब तीन चीज़ें हो गई, ठीक है, तीन चीज़ें हो गई तो हम सर्वांग क्षमता का कौन सा नियम लगा है ये भी देख लेते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ आप लोग देख पा रहे होंगे ये कोण है, फिर इसके जस्ट बाद वाला एक कोण है, मतलब ये लगातार दो कोण हैं, ठीक है, और उसके बाद ये तीसरी ही भुजा क्या है, बराबर, इनके बीच की नहीं है, ठीक है। यदि बीच की होती तो फिर हम कोण भुजा कोण या एंगल साइड एंगल सर्वांग क्षमता लगाते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या है, एंगल एंगल साइड, ठीक है, तो सर्वांग क्षमता का नियम लग जाएगा यहाँ पर। ए ए एस सर्वांग क्षमता नियम से, ठीक है, दोनों त्रिभुज क्या हो गए, सर्वांगसम, तो मैं लिख देती हूँ त्रिभुज ए बी डी सर्वांगसम है त्रिभुज ए सी डी के, ठीक है। और जो हमें सिद्ध करना है क्या, ए बी बराबर ए सी, ठीक है, या ए सी बराबर ए बी आगे पीछे हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये भी क्या हो गया बराबर, किससे, बाई सी पी सी टी से, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ सी पी सी टी से, ठीक। तो बहुत ही ज़्यादा इजी ये प्रमेय है 7.2 और 7.3, ठीक है। आई होप ये दोनों प्रमेय आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे, ठीक है। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स लोगों का भी फ़ायदा हो, ठीक है। और यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कर लें। Thank you.